और दिल्ली से खबर आ रही है, आपको बताएँ बताएँ कि लॉकडाउन को लेकर बैठक हो रही है। पीएम नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के बीच बैठक खत्म हो गई है। दोनों के बीच लॉकडाउन पर व्यापक चर्चा की गई। 31 मई के बाद भी लॉकडाउन बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। आपको बताएँ कि 31 मई को खत्म हो रही है लॉकडाउन फोर की समय सीमा और किसी भी राज्य ने लॉकडाउन हटाने की सिफारिश नहीं की है। तो दो दिन मात्र बचे हैं लॉकडाउन फोर के खत्म होने को लेकर, जिसके बाद जो है चर्चाओं का दौर भी अब शुरू हो चुका है। और अब जिस तरीके से खबर मिल रही है, सूत्रों के आ, सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि लॉकडाउन फाइव हो सकता है, लॉकडाउन पाँच हो सकता है, यानी इकतीस मई के बाद भी लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। और सीधे चलते हैं दिल्ली, ऋषिकेश हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। ऋषिकेश, देखिए दो दिन के बाद लॉकडाउन फोर की अवधि खत्म होने वाली है और इसी बीच अब देखिए चर्चाओं का दौर भी शुरू हो चुका है। जिस तरीके से बैठक हुई है, जानकारी चाहेंगे क्या लगता है कि लॉकडाउन पांच होगा, बढ़ाया जाएगा लॉकडाउन की अवधि, समय सीमा बढ़ाई जाएगी, क्या खबर मिल रही है वहां से?
देखिए पुनीता, तकरीबन दो घंटे की बैठक चली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के साथ में, और इसमें सिर्फ इस बात पर चर्चा हुई कि लॉकडाउन फाइव में जो शर्तें हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए, क्या-क्या उसमें छूट दी जाए।
हम्म हम्म।
इसके पहले कैबिनेट सेक्रेटरी राजीव गाबा ने देश भर के तमाम राज्यों के मुख्य सचिवों से बात की थी। एक भी ऐसे मुख्य सचिव नहीं मिले देश के किसी भी राज्य ने जिनको कहा गया, जिनकी तरफ से आया कि नहीं वो लॉकडाउन को स्थगित करना चाहते हैं, लॉकडाउन खत्म करना चाहते हैं।
हम्म।
उसके बाद गृह मंत्री अमित शाह ने देश भर के तमाम राज्य के मुख्यमंत्रियों से वन टू वन बात की, जिसमें एक भी मुख्यमंत्री ने इस बात की सिफारिश की या सलाह नहीं दिया कि लॉकडाउन खत्म किया जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पे विकराल स्थिति है, खास करके कोरोना के संक्रमण के मरीजों की संख्या को लेकर के। अब जबकि दो घंटे तक ये बैठक चली गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच में, गृह मंत्रालय ने तमाम राज्य की भावनाओं से अवगत करा दिया है और अब जो संकेत मिल रहे हैं प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से, उसके मुताबिक कहा जा रहा है कि कम से कम दो सप्ताह का लॉकडाउन और बढ़ाया जाएगा। इस बात के पुख्ता संकेत मिल रहे हैं।
हम्म।
इसका मतलब साफ है कि जून के मिड तक लॉकडाउन पाँच का सामना करना पड़ेगा देश को।
हम्म।
हाँ, ये जरूर है कि कुछ शर्तों के साथ गृह मंत्रालय ने कहा कि जो व्यावसायिक है या वाणिज्यिक सेवा है, खास करके उसको बहाल करने के पक्ष में है तमाम राज्य, क्योंकि आर्थिक संकट से बहुत सारे राज्य गुजर रहे हैं।
हम्म।
लिहाजा जो कारोबारी सेक्टर है, जिस जो रेवेन्यू सेक्टर है, जिससे आर्थिक हालात पटरी पर आए, उन शर्तों में छूट के साथ ही कहा गया है कि लॉकडाउन का व्यापक खास करके असर होगा, व्यापक व्यापकता में उसे पेश किया जाएगा। हाँ, ये जरूर है कि आगे आने वाले वक्त में राज्यों पर ये छोड़ दिया जाएगा, जैसे पहले उन राज्यों के साथ था कि अब वहाँ पे जो राज्य सरकारें हैं वो तय करे कि क्या कुछ हो सकता है। लेकिन अगर आपको इंटर स्टेट यात्रा करनी है या इंटर स्टेट जाना हो तो परमिशन लेना होगा आपको, उसके लिए केंद्र सरकार छूट नहीं दे रही है।
हम्म।
नेशनल हाईवे नहीं खोले जाएंगे, जो मॉल हैं, सिनेमा घर हैं, वो नहीं खोले जाएंगे। इसके अलावा जो कहा जा रहा है कंस्ट्रक्शन जो है खास करके वहाँ पे ढील देने की बात है, लेकिन वो राज्य सरकार का वो मुद्दा होगा, राज्य सरकार के अधीन वो काम किया जाना है। इसके अलावा केंद्र और राज्य के बीच में सहयोग के लिए क्या कुछ किया जाना चाहिए, इन सब पे चर्चा हुई है। सभी राज्यों ने एक मुश्त में इस बात की राय जाहिर की है कि लॉकडाउन खत्म नहीं किया जाना चाहिए, लॉकडाउन बढ़ाए जाने के पक्ष में है। लेकिन सभी राज्यों ने यह भी कहा कि इस लॉकडाउन के बीच में भी आर्थिक कारोबार की छूट मिले, आर्थिक गतिविधियां चलती रहे, जिससे कि आर्थिक स्थिति का सामना नहीं करना पड़े।
हम्म।
मसलन बहुत सारे ऐसे विकास के जो चीज़ें हैं, कंस्ट्रक्शन के काम है, डेवलपमेंट के काम है, वो लॉकडाउन की वजह से रुके हुए हैं। सरकारी कार्यालय जो हैं वो लगातार खुले रहेंगे, वहाँ काम होंगे, ऑक्यूपेंसी उसकी भले ही कम होगी। तो गाइडलाइन पर बात चल रही है, शर्तों पर बात चल रही है, मंथन होगा। प्रधानमंत्री ने हरी झंडी दे दी है। संभवतः इस बात के संकेत प्रधानमंत्री कार्यालय से मिल रहे हैं कि संभवतः देश को एक लॉकडाउन पाँच का सामना करना पड़ेगा।
हम्म।
कोरोना संक्रमण में जिस तरीके से तादाद बढ़ रहे हैं रोजाना, उससे सरकार सकते में डब्ल्यू एच ओ को ये रिपोर्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन की, जिसके कार्यकारी अध्यक्ष अभी हर्षवर्धन बनाए गए हैं, जो देश के स्वास्थ्य मंत्री है, वो, वो स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी सिफारिश की है कि लॉकडाउन को बढ़ाया जाना ही देश के हित में है, नहीं तो संक्रमण जिस तरीके से बढ़ रहा है, अगर ये तादाद बढ़ते गए तो फिर सरकार के पास उतना सिस्टम नहीं है, व्यवस्था नहीं है, खास करके स्वास्थ्य हालात को लेकर।
जी।
राज्य सरकार ने हाथ खड़े कर दिए हैं कि उनके पास अगर ज़्यादा मरीजों की संख्या बढ़ी तो काफ़ी मुश्किल होगा।
हम्म।
लिहाजा लगभग ये तय है, प्रधानमंत्री कार्यालय से जो संकेत मिल रहे हैं उसके मुताबिक लॉकडाउन फाइव का लगना लगभग तय माना जा रहा है।
हम्म।
चौदह दिनों का लॉकडाउन होगा। जो बैठक चल रही थी प्रधानमंत्री के साथ, वो बैठक खत्म हो गई है।
चलिए चलिए ऋषिकेश, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
गृह मंत्रालय ने प्रधानमंत्री को इस बात की आवाज।
तो ऋषिकेश ने हमें जानकारी दी कि लॉकडाउन फाइव जो है बढ़ाया जा सकता है, चौदह दिनों का लॉकडाउन आगे होगा। आपको बताएं एक बार फिर इकतीस मई को लॉकडाउन फोर की अवधि खत्म हो रही है, जिसके बाद जो है लगातार चर्चा की जा रही है कि क्या आगे लॉकडाउन बढ़ाया जा सके, और जिस तरीके से संकेत मिल रहे हैं कि लॉकडाउन फाइव बढ़ाया जा सकता है, चौदह दिनों का ये लॉकडाउन हो सकता है। हालांकि अभी ऑफिशियली इसकी इस पर जो है मुहर नहीं लगी है। तमाम जानकारी इस पर News11 Bharat आप तक पहुंचाता रहे।